So guys finally Realme Narzo 50 Pro 5G device के लिए Realme UI 5.0 Android 14 का जो Stable update है वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस अपडेट के बारे में कंप्लीट डिटेल दूंगा कि इस अपडेट को करने के लिए आपके फ़ोन में रिक्वायर्ड वर्जन क्या होना चाहिए, इसका जो नया अपडेट है उसका वर्जन और साइज़ आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, अगर आप इस अपडेट को करते हैं तो क्या कुछ कॉमन इश्यूज आपको देखने के लिए मिल सकते हैं, साथ ही बात करेंगे कि कब तक सभी यूज़र्स को ये अपडेट मिलेगा। तो गाइज़ ये सभी कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो अगर गाइज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा एंड चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर जो रियलमी कम्युनिटी है उसके ऊपर जो इसका ऑफिशियल पोस्ट है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे Realme UI 5.0 based on Android 14 for Realme Narzo 50 Pro 5G stable release. तो ये हो गई दोस्तों यहाँ पर इसकी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जो कि रियलमी कम्युनिटी के ऊपर है। अब बात करें कि सबसे पहले ये जो अपडेट है वो किन यूज़र्स को देखने के लिए मिलेगा, तो जो भी इसके बीटा यूज़र्स हैं, यानी कि जिन्होंने भी इसके अर्ली एक्सेस या फिर ओपन बीटा के लिए अप्लाई किया हुआ था, सबसे पहले ये जो अपडेट है उन यूज़र्स को देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद बात करें एंड्रॉयड 13 यूज़र्स की, तो जिन भी यूज़र्स के डिवाइस का वर्जन 11.c.16 या फिर 11.c.15, इन दोनों में से कोई भी वर्जन अगर आपके डिवाइस में है तो आपको ये अपडेट जो है वो देखने के लिए मिल सकता है।
जाएगा। तो गाइज अब अगर बात करें इसके न्यू वर्जन और साइज़ की, तो वर्जन आपको देखने के लिए मिलेगा 14.0.0.100EX01।
तो इसके बाद दोस्तों
Size की अगर बात करें तो जो भी बीटा यूज़र्स थे उनके लिए जो इसका साइज़ है वो काफ़ी कम एमबी का देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी एंड्रॉयड 14 पर थे। लेकिन जो भी एंड्रॉयड 13 के यूज़र्स हैं उनके लिए जो इसका साइज़ है वो 5 से 6 जीबी के बीच का देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों ये होगी इसके वर्जन साइज़ की बात। अब अगर बात करें इसके चेंज लॉग की, तो चेंज लॉग में आपको यहाँ पर काफ़ी कुछ न्यू फीचर्स जो है वो ऐड किए जाते हैं, तो वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे इसमें। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर उसको चेकआउट कर सकते हैं और इसके न्यू न्यू फीचर्स को जान सकते हैं। तो दोस्तों इस अपडेट को करने के बाद आपको कुछ कॉमन इश्यूज़ देखने के लिए मिल सकते हैं, जिनमें से सबसे पहला इशू ये है कि अगर आप इस अपडेट को करते हैं तो आपका जो फ़ोन है वो फर्स्ट बूट होने में ज़्यादा टाइम ले, क्योंकि यहाँ पर पूरा एंड्रॉयड जो 14 है वो यहाँ पर अपडेट होगा, तो उसमें आपको यहाँ पर जो बूटिंग टाइम है वो ज़्यादा देखने के लिए लग सकता है। सेकंड जो कॉमन इशूज़ है वो ये देखने के लिए मिलेगा आपको कि अगर आप अपने फ़ोन को नॉर्मली यूज़ करते हैं तो उसमें आपको कुछ प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिल सकती है, जैसे कि फ़ोन हैंग होगा और आपको यहाँ पर जो बैटरी कंजम्पशन है वो ज़्यादा देखने के लिए मिल सकता है।
क्योंकि यहाँ पर जो पूरा फ़ोन है वो ऑप्टिमाइज़ होता है, तो इसलिए ये जो प्रॉब्लम्स है आपको देखने के लिए मिलती है। तो इसके लिए ये रिकमेंड किया जाता है कि जब भी आप इस अपडेट को करते हैं तो उसके बाद अपने फ़ोन को फुल चार्ज करके 5 से 6 घंटे के लिए उसको रख दीजिए, उसको यूज़ मत करिए, जिससे कि फ़ोन जो है वो ऑप्टिमाइज़ हो जाए और आपको यूज़ करने में प्रॉब्लम नहीं आए। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और नॉर्मली फ़ोन को यूज़ करते हैं तो फिर 3 से 4 दिन में फ़ोन जो है वो नॉर्मली अपने स्टेबल कंडीशन में आ जाता है। उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम्स हैं वो कम फेस करने के लिए मिलती है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों बात करें कि कब तक सभी यूज़र्स को ये अपडेट मिल जाएगा, तो अभी ये जो अपडेट है वो केवल 15% यूज़र्स के लिए ही रोल आउट किया गया है। अगर इसमें कोई क्रिटिकल बग नहीं मिलता है तो फिर धीरे धीरे करके जो अपडेट है वो सारे यूज़र्स तक रोल आउट कर दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर 15 से 20 दिन या फिर महीने भर का समय भी लग सकता है। ये कंप्लीटली डिपेंड करता है रियलमी के ऊपर। तो गाइज़ ये थी यहाँ पर इस अपडेट से जुड़ी हुई सारी इन्फॉर्मेशन जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा, एंड अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही था, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.